विल्कम विवर्स आज का हाउस प्लान 425 स्कार फिट का हाउस प्लान है और बनाने के लिए 6,50,000 एमाउन का जरुरत होगा और इसके लिए जो कलम का जरुरत होगा वो मैंने यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया हूँ दिखिए मैंने जो पहला कलम है ये इसको 10 फिट तक उठा लेता हूँ क्योंकि बिल्लिंग हाइड हमारा 10 फिट है तो अज का जो हाउस प्लान है इसमें हमने टोटल 8 कलम यूज किया हूँ जो की देखते रहे हैं मैं इसको बना दे रहा हूँ और पूर अब डिटेल्स अगर आप लोग हमारे प्लान को देख लिए तो एक बहुत ही इंटरनेल एंड एक्स्टरनेल वाल जो की 5 इंच का ठीकनेस टाखाया हूँ ये हमने उठा लेता हूँ और फिर आगे चलेंगे हम इसका डाइमिनिशन और पोजिशनिंग हम देख लेते हैं सो फिवर्स जो लोग हमारे चैनल में नया जूड़े है प्लीज से आपको रोज नया नया एक वीडियो मतलब हाउस प्लान देखने मिलेगा सो फिवर्स ये दिखिए हम वाल उठा लिया हूँ आप चलते हैं इसके डीटिल्स हमने देख लेते हैं पहला जो है हमारा बिल्लिंग हाइट मतलब प्लींद हाइट जो है रोट लेबल से हमने इ रखा हूँ थ्री स्टेप पभाइट किया हूँ हर स्टेप का सिक्स इंच का हाइट है अब चलते हैं पहले हमारा साइट आउट है और साइट आउट के जस्ट बगल में हमने रखा हूँ ओपेन स्टेयर जो इसका लेंद्ध 2 फिट 6 इंचेस और ट्रेड है ये हमारा 9 साइट आउट एरिया में ये दिखिए 5 फिट बाई 6 फिट 8 इंच का यहाँ पे हमने बाईक भी पारकिंग कर सकते हैं एक रैम अगर दे देंगे तो और मैंने खोला रखा हूँ आप लोग चाहेंगे तो यहाँ पे ग्रिल दे सकते हैं अब चलते हैं हमारा जो में डोर होगा यह देखिए यह 3 फिट 6 इंच बाई 7 फिट का हाइट है जैसे हमने एंट्री किया हमारा हॉल में पहली हमा हॉल मिलेगा और जिसके साथ हमने ओपेन कीचन भी प्रोभाइड किया हूँ और कीचन का जो स्लाब है दिखिए इसको मैंने 32 इंच उठा लिया हूँ और जो किचन की पीछे हमने हमारा आज का ट्वाइलेट है एक ही ट्वाइलेट है लेट इंच बाद सो उसको भी हमने उसका डाइमिनिशन बगरा देख लेते हैं पहले उसका डोर बना लेते हैं और डोर का जो साइज है यह धाई फिट बाई 7 फिट का है सो भीवर्स मैंने लेट इन बाद साथ में ही रखा हूँ और जो इसका साइज है यह 4 फिट चावड़ा है और जो हमें लेन थे मतलो लंबा बला जो साइज है यह 6 फिट 3 इंच का है अब चलते हैं हमारा बेडरॉम के और जो बेडरॉम है इसका पहले हमने डोर बना लेते है और जो डोर का साइज है यह 3 फिट 4 इंच बाई 7 फिट अब चलते हैं बेडरॉम का फारनीच लेयाउट कर दिया हूँ और जिसमें देख रहा है दो बेडरूम है और डाइनिंग और जो बेडरूम का दिखिए साइज है वो बेडरूम का जो साइज है यहां से यहां तक यह हमारा 9 feet 6 inches by जो लंबाई वाला पोर्शन में मिलेगा यह हमारा 9 feet 3 inch का है अब चलते हैं दूसरा बेडरूम के और जाने से पहली पहली हमारा जो डोर है उसको हम बना लेते हैं यह जो डोर है यह डोर हमने 3 feet 4 inch by 7 feet का रखा हूँ और अब चलते हैं बेडरूम का डाइमिनिशन देख लेते हैं यह यहां से यहां तक हमारा 9 feet 1 inch का है और जो इस तरह मिलेगा यह हमारा 9 feet 6 inch का है सो भी वर्स हमने total हमारा जो आज का डाइमिनिशन डेटेल से यह आब लोग के साथ share कर दिया हूँ सो भीवार साहा हमारा आज का जो प्लान है अब लोगों को अगर अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए और दूसरे के साथ सेयर कर दीजिए और शाथो शाथ साब्सक्राइब भी कर लीजिए अब चलते हैं इसका जो हमारा भेंटिलेशन होगा मतलब विंडो कहां से प्रोभाइड करना होगा हो हम देख लेते हैं इसको हमने देखिए हर बेडरूम में दो करके देना है मतलब दो बेडरूम में इस बेडरूम में हमने दो और बीच वाला जो बेडरूम है यहां पर एक पर बाइब क्याए जो हमारा टॉयलेट है में थोड़ा है हाइड करने के लिए हमने यहां पर त्री फीट बाइक धर फीट का वइंडो करेंगे जिसको हम भेंटी लेटर कहेंगे यह हमारा ventilator है और जो हमारा kitchen है इसमें हमने 3 feet by 3 feet का एक window प्रोवाइड किया हूँ और जो हमारा dining hall है इसमें 6 feet by 4 feet 6 inches का हमारा एक window प्रोवाइड करे हूँ विवार्स हमने आज आप लोगे साथ पूरा detail शेयर किया हूँ अगर अच्छा लगा तो फिट एक लाइक तो जुरूर बनता है लाइक दीजिए और साथो साथ हमने साब्सकाइब भी कर लीजिए जो नया विवार्स है और जो यह building बनाया हूँ यह दिखी यह 25 feet लेंध है और फेस है 17 feet 17 feet by 25 feet में हमनी यह आज का two bedroom house plan आवलोगे साथ शेयर किया हूँ जिसको बनानी के लिए 45,000,000 का जुरूरत होगा थैंक्स फॉर वाचिंग